हिमाचल प्रदेश की आन बान शान हिमाचली टोपी जो की हिमाचलियों के सरकाताच है अज पूरे हिमाचल में ही नहीं बलकि देश विदेश तक हिमाचली टोपी ने अपनी एक अलग पहचान बनाई है इम आशर प्रदेश की टोपी कई रंगों और डिजाइन में आती है मुखेता किनौरी टोपी, बुशेहरी टोपी, कुलवी टोपी और लाहूली टोपी है परंतु समय के साथ अन्य टोपियों ने भी अपना प्रभाव बनाया जन में महादीव लिखी टोपी, शिव लिखा हुआ टोपी पर सफेद रंग और भगवा कलम वाली टोपिया माना जाता है कि टोपी की शुरवात किनौर से हुई लोग ठन से बचने के लिए टोपी का इस्तमाल करते थे लेकिन अत्यधिक प्रचलन टोपी पुशेहर सियासत से आई आज भी पुशेहरी टोपी को अधिक पहना जाता है इन टोपियों पर पहले मुनाल की कलगी वर अरुल का बेच जोकी पेपर फ्लावर की तरह होता है वो सजावट के लिए टोपी पर लगाये जाते थे परन्तु वरतवान समय में मुनाल की कलगी पुरन रोप से प्रतिबध है इन पेपर फ्लार पर रंग बिरंगी डिजिटल लाइटों को लगाया जाता है जिससे ये बहुत खूबसूरत लगती है रात के समय टोपी बहुत ही खूबसूरत चमकदार लगती है यह अभी तक की सबसे आधोनिक टोपी है यह आधोनिक टोपी बगसेयाड सिराज की इनोवेटर उनप्रकाश ठाकूर द्वारा बनाई गई है ओंप्रकाश ठाकूर की डिजिटल टोपी भविष्य की हिमाचली टोपी है किमाचल परदेश में बभीन परकार की टोपियां पहनी जाती है जिसमें किनौरी बुशेरी और कुलवी लहुली और एक नई टोपी है जो की आधुनिक दौर पर प्रिंटिट है महादेव टोपी उसके साथ ही एक भारतिय जनता पार्टी वालों की भी एक टोपी है जिस पर फ्रंट में कमल का निशान रहता है वो भी काफी प्रचलन में है जो की बाद में बनाई गई और भुविन परकार की कलर और डिजाइनों में अपलब्द रहती है आज हम बात करेंगे उस टोपी पर लगने वाले एक फूल की आपने देखा होगा कि हिमाचल परदेश की टो टाट का फूल कहते हैं जिसका हिंदी नाम अरलू है और भुविन स्थानों पर इसे भुविन नाम से उकारा जाता है यहाँ फूल ना होके एक बीज होता है वास्तव में यहाँ हिमाचल परदेश के लोर इलाके जैसे मंडी बिलासपूर नालागर साइट उगता है और इसे किनौर की टोपियों में दिखतर लगाया जाता है आप मैं देखा होगा कि यह जो फूल है यह काफी खुबसूरत लगता है टोपियों पर पर परन्तु हमने इसमें एक नया आधुनिक क्रम जोड़ा हमने इसमें डिजिटल लाइट्स लगाई जिससे यह स्पेद क अधिक कलर का ना होके एक कलरफुल फूल हो जाता है जिसमें अलग-अलग तरह की लाइटें जलती है अब देख रहे हैं कि मेरे हाथ में इस समय एक फूल है उस तरह का और उसके साथ ही एक बैटरी लगी हुई है चोटी जैसी और उसी बैटरी के उपर स्विच और करना शुरू हो जाती है और इसे सधारन तरीके से जैसे यह हमारे पास बुशेरी टोपी है इसके में एक पिन लगा होता है जो कि आम तोर पर इन फूलों के साथ ही मिलता है और इस पिन को इस टोपी के साथ लगाया जाता है आप चाहे तो उपर दाएं पाएं जो भी आप को ठीक लगे उसी साथ से लगा सकते हैं इस तरह से यह हमारी टोपी त्यार हो जाती है और इसे आप पैन सकते हैं इस लाइट को किसी भी साधारन चार्ज से चार्ज किया जा सकता है चाहे तो सॉलर प्लेट लगाके इसे सॉलर से भी चार्ज किया जा सकता है जो कलरफुल बनाने का मकसद ये था कि हिमाचल प्रदेश में कुछ समय तक मुनाल की कल्यूवा प्रिचलन था जो कि अब सरकार ने पूर्ण रूप से प्रतिबंदित कर दी गई उन मुनाल की कल्यूव की जगा एक ऐसी चीज की आफशक्ता मैसूस हुई तो हमने इसी टाट के जो फूल कहते हैं वास्त में तो ये बीज होता है तो हमने इस फूल में ही लाइट को जोड़कर इसे और भी खुबसूरत बनाया उमीद है कि आप लोगों को हमारा ये प्रियास अच्छा लगा होगा हमारे पास इसकी काफी सारी मांग आती है और काफी सारे लोग ले भी जाते हैं हमने इस पर जो बैटरी लगाई होती है काफी सुरक्षित है और बजन में भी कम रहती है जिससे टोपी का बजन जादा नहीं रहता है प्रंतु मैं खुद एक टोपी लवर हूँ तो मैं तो कहता हूँ कि आप लोग हिमाचली टोपी पहनिये जुरूरी दिये कि आप इस तरह की डीजिटली टोपी पहनिये कोई भी साधारान पहनिये क्योंकि हिमाचल की टोपी हिमाचल की शान है जिकॉल करे 9418035372 पर और इमेल से भीजे अपना बायो डाटा hr.goilmotor.com पर